हेलो इस्टुडेंट्स मेरे चेन शर्मा आपका अपने यूटूब चैनल शर्मा इस्टडी हाउस में स्वागत करती हूं बच्छो आज हम आपकी सिफ्ट क्लास की जो एसस्टी की वरक्षीट है समाजी विग्यान की जो भूगोल से हैं उसे आजम करने वाले हैं यह आपका क बिमाले के उंचे सिकर से गिरा हुआ है और पस्ची में अरब सागर पूर्व मंगाल की खाड़ी और दक्षन में हिंदमा सागर है भारती प्रादीव के तट्टों पर लहराते हैं प्रादीव को मतलब क्या होता वह इस तर्व तीन तरफ से जल से गिरा हो देकिए भारत भ प्रादीव की भारत की उत्री गोलारद में स्थित्त है करकरेखा से तेज जिगरी से तीज जिगरी उत्तर फेला हुआ है देश के लगवग मद्धे से होगर गुजरती है यह तो दक्षिन में उत्तर की और भारत का मुख्य भूमी का विस्तार 8-4 उत्तर और 37-6 उत्तर अक्षांसों के बीच फैला हुआ है पस्चिम से लेकर पूर्व तक भारत का विस्तार 68 डिग्री से साथ 727 से 30 के भी On!! 82 82 और 32 से पूर्व देशांतर साथी की भारत के मानक कि रूप में लिए जाता है इस यहें ने और भारत का रिखा ऊसे प्षलंब्स बॉस्तर कि ब्षाओं से fünf चामिमोर्थ होता है जो कि इलाबाद के नैनी से होकर गुजरती है भारत का छेट फ़ल 32.8 लाख वर किलोमेटर है भारत में कस्मीर से लेकर दक्षिन में कन्यकुमारी तक विस्तार लगभग 32.2 किलोमेटर है यहां से यहां तक इसका 32.2 किलोमेटर है पूर में अलवाचर से लेकर कस तक इसका व भारत की स्थिती बताई है भारत के वारें बताया गया है अब इसके कोश्चन आंसर कर लेते हैं भारत वुबा का छित्वल कितना है तो 32.8 वर्क किलोमेटर है उधारन के साथ प्रयादीव के प्रिवासित की दिए प्रिशन नमर दो का आंसर देखें यहां पर है सब्सक्राइब देखें यहां पर आप इसे यहां से सकते हैं प्रिशन नमर वन को माना कि भारत का चैसे पर 32.8 लाग पर किलोमेटर है और देखें तीसरा है आपका यह जो ब्लू पैन से लिखा हुआ है प्रपल पैन से इसको आप थार्ड का अंसर कर लेंगे तो आपकी व